वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, यहाँ पर 3000 से ज़्यादा क्वेश्चंस को हम लोग कवर अप करेंगे इंडियन हिस्ट्री के, सिमिलरली इंडियन ज्योग्राफी के। और इसके अलावा जो स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का पीडीएफ है 786 पेजेस का, उसको भी यहाँ पर हम लोग कवर अप कर रहे हैं 780 पेजेस का। सो, ये सारी चीज़ें करने के लिए आपको सिंपली चैनल को सब्सक्राइब करना है, डेली बेसिस पर जो वीडियोस आ रहे हैं उन वीडियोस को देखना है, ठीक है। अब यहाँ पर जो क्वेश्चंस कवर अप हो रहे हैं और जो पीडीएफ पढ़ाया जा रहा है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन में इसके बाहर कुछ नहीं आएगा। चाहे समीक्षा अधिकारी का पेपर हो गया, बीईओ का पेपर हो गया, या फिर अगला आने वाला आपका उत्तर प्रदेश पीसीएस 2024, तो सबके पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, आइए अब शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। पहला यहाँ पर क्वेश्चन है कि गदर पार्टी का जो पत्र था गदर, ये था एक मासिक था, ये पाक्षिक था, ये साप्ताहिक था, या फिर ये दैनिक था। अच्छा, भावना सिंह ने यहाँ पर कमेंट सेक्शन में बोला है कि सर आप ट्रिक से अब नहीं पढ़ाते हैं और हिस्ट्री जो है बड़ा बोरिंग हो जाती है। तो यहाँ पर अब आज से फिर से कोशिश करते हैं कुछ ना कुछ ट्रिक बनाने की, ताकि चीज़ें आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहें, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, गदर की, तो गदर अभी यहाँ पर आई है, ठीक है। न्यूज़ में आपने देखा होगा रिलीज़ हुई है सनी देओल की नई पिक्चर, और उसमें आपने एक चीज़ देखी होगी भैया, जो सबसे पहला वीक था उसमें उसने बड़ा ज़्यादा कमाई करी है। तो गदर जैसे ही आप देखोगे और गदर आपका समाचार पत्र एग्जामिनेशन में देखने को मिले, याद रख लेना सनी देओल की जो गदर आई है पहले हफ्ते में उसने एकदम बढ़िया धमाल मचाया, शायद साढ़े तीन सौ या चार सौ करोड़ रुपए कमा लिए। सो, ये मतलब तरीका है, इस तरीके से हम इसको यहाँ पर याद रख सकते हैं। मुझे नहीं लगता अगली बार जब आप देखोगे गदर समाचार पत्र के बारे में आपको तुरंत याद आएगा कि भैया ये जो है ये तो वीकली वाला है, क्योंकि सनी देओल की पिक्चर ने भी पहले हफ्ते में ही बड़ी ज़्यादा कमाई करी है। इस तरीके से यहाँ पर इस फैक्ट को हम याद रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर पूछा गया है आपसे कि लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, इन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सेवा के उद्देश्य से कौन सा समाचार पत्र शुरू किया था। अब ये गदर है, केसरी है, ये फ्री हिंदुस्तान है, या फिर ये स्वदेश मित्र है। तो सही आंसर क्या होगा हमारा, केसरी। वैसे तो मुझे लगता नहीं कि आप में से किसी के लिए भी ज़रूरत है मतलब इस ट्रिक की, ठीक है, बट फिर भी अगर हम बात करें किसकी, हम तिलक की बात कर रहे हैं। कभी भी आपने देखा होगा कि भैया तिलक लगाया जाता है, तो आज की डेट में हिंदुस्तान जो है वो एक कहिए तो हिंदुओं का देश बनने की कोशिश कर रहा है, और बहुत सारी यहाँ की ऐसी जनता है जिसका ये कहना है कि हमें तो हिंदू राष्ट्र चाहिए, और हिंदू राष्ट्र में तो भैया केसर का ही तिलक लगाओगे, ठीक है, केसरिया रंग, केसरिया रंग हर तरफ एकदम बढ़िया से फैला हुआ है। तो सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, केसरिया, ठीक है। सो इस तरीके से तिलक और केसर को आप यहाँ पर याद रख सकते हो।
केसरिया रंग को भी याद रख सकते हो, जैसे चाहो आप याद रख सकते हो, बट याद रखना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ ट्रिक होंगी जो आपको बिल्कुल लगेगा कि अरे यार ये तो कोई ट्रिक नहीं बनी,
आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
बट वो ट्रिक भी आपको ज़रूर याद रहेगी। जो ट्रिक सो सो होगी कि हाँ चलो ठीक है, वो आप कभी याद नहीं रख पाओगे। या तो बहुत बढ़िया ट्रिक याद रहेगी या फिर एकदम बेकार ट्रिक याद रहेगी। लेकिन हमारा पर्पज़ ये ट्रिक याद रहे ना रहे, वो फैक्ट हमें याद रहे। एग्जामिनेशन में जब बैठो वहाँ पर किसी भी हालत में कोई कन्फ्यूजन ना हो, सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर हो जाएँ। एग्जामिनेशन में जैसे ही पेपर पढ़ना शुरू करो तो कहो अच्छा ये वाला तो ये इसका आंसर ये होगा, इसका आंसर ये होगा, खुद अपने जहन में आपके आने लगे। सो यही मेरी यहाँ पर कोशिश रहती है। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर पूछा गया है क्रांतिकारी काल को निम्नलिखित जो लोकप्रिय पत्रिका थी उसमें से कौन अनेक कारणों से कांग्रेस की आलोचना करती थी। अब कौन सी पत्रिका थी जो सबसे ज़्यादा यहाँ पर कांग्रेस की आलोचना करती थी? सो, इसमें बंगबासी थी, इसमें काल थी, उसमें केसरी थी, या फिर उपर्युक्त सभी। तो सही आंसर क्या आएगा? उपर्युक्त सभी। ठीक है, ये इसका आंसर आएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किन समाचार पत्रों ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के काल में क्रांतिकारी आतंकवाद की वकालत की। अब ये संध्या है, युगांतर है, या फिर ये है आपका काल। तो सही आंसर हमारा क्या आएगा यहाँ पर? सही आंसर आएगा जिसमें ये तीनों ही हैं, यानी कि संध्या, युगांतर और काल, तीनों ने ही क्रांतिकारी जो घटनाएं हो रही थी, जो घटनाक्रम थे, उनका यहाँ पर सपोर्ट किया था इन्होंने। ठीक है, तो ये यहाँ पर हमारा क्या आएगा? संध्या भी, युगांतर भी और काल भी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न अखबारों में से कौन सा मुख्यतः उदारवादियों की नीति का प्रचारक था। अब ये न्यू इंडिया था, ये लीडर था, यंग इंडिया था, या फिर ये फ्री प्रेस जर्नल था। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन बी, यानी कि लीडर। ठीक है, लीडर जो था ये फेवर करता था किसको? उदारवादियों को। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं।
जस्ट अ सेकेंड इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस भाषा में द इंडियन ओपिनियन इस पत्र को नहीं छापा जाता था? अंग्रेजी, गुजराती, तमिल, उर्दू। तो सही आंसर हमारा क्या आएगा? ऑप्शन जो डी है, यानी कि उर्दू। उर्दू में नहीं छपता था आपका ये द इंडियन ओपिनियन, ये इंग्लिश, गुजराती और तमिल, इन तीन भाषाओं में इसकी छपाई की जाती थी। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इंडियन ओपिनियन पत्रिका जो थी इसके संपादक कौन थे? क्या ये आपके एम के गांधी थे या फिर ये अल्बर्ट वेस्ट थे या फिर ये आपके महादेव देसाई या फिर मनसुख लाल नज़र? तो सही आंसर ऑप्शन डी आएगा, यानी कि मनसुख लाल नज़र। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ किया गया था। अब ये होम रूल पार्टी ने करा, उग्रवादी पार्टी ने, गदर पार्टी ने या फिर स्वराज पार्टी ने। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? ऑप्शन ए, यानी कि home rule party young India. अच्छा, होम रूल पार्टी दो थी, एक तो थी आपकी तिलक की और दूसरी थी आपकी एनी बेसेंट की, ठीक है। सो जरा कमेंट सेक्शन में ये बताना कि इनका जो मेन फोकस एरिया था वो हिंदुस्तान का कौन-कौन सा था, ये दोनों का बताना आपको, ठीक है। इन दोनों का बताइए कहाँ कहाँ पर ये वर्क करते थे एग्जैक्टली। चलो इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें। पूछा गया है कि भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र ये हिंदू पैट्रियट था, द हिंदू था, यंग इंडिया था या फिर नेटिव ओपिनियन था। तो सही आंसर हमारा क्या आएगा इसमें? सही आंसर आएगा ऑप्शन ए, यानी कि हिंदू पैट्रियट। ये पहला अखबार था जो कि भारतीयों द्वारा शुरू किया गया था और इंग्लिश लैंग्वेज में शुरू किया गया था। इसके बाद आज के इस वाले सेशन के आखिरी क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाला जो हिंदू पैट्रियट था इसके संपादक थे कौन? ये हेम चंद्राकर थे, ये हरीश चंद्र मुखर्जी थे, दीनबंधु मित्र थे या फिर दिगंबर विश्वास थे। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन बी, यानी कि हरीश चंद्र मुखर्जी। इन्होंने नील आंदोलन का जमकर समर्थन किया था और ये जो थे आपके हिंदू पैट्रियट के संपादक थे। सो दोस्तों इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए चैनल पर जो पहले वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं उनको देखने के लिए प्लेलिस्ट में जाइएगा, वीडियोस को देखिएगा। कोई भी सजेशन, कोई भी फीडबैक हो तो कमेंट सेक्शन में अपनी बात ज़रूर रखिएगा। सो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.